दोस्तु हमारे चैनल घरेलू निस्के को लाइक करें, कमेंट करें, सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर न न भूलें दोस्तु इमली के खटे मेठे स्वाद लोगों को बहुत पसंद आता हैं लोग इमली का उप्योग अकसर गोल, गपे, सांबर, चटनी या तक कहीं दालों में भी करते हैं इमली बीज के फाइदे मधु में को रोकने, पाचन को ठीक करने आधी में किया जा सकता हैं लेकिन इसके नुकसान भी हैं आईए जानते हैं इमली के बीज के नुकसान के बारे में नमबर एक दात की परेशानी इमली और उसके बीज का अधिक मात्रा में सेवन करने से अपने अमलिये परभाव के कारण दातों को खटा कर देती हैं जिससे दात का इनेमल परभावित होता है नमबर दो चर्म रोग लगातार इमली के सेवन से चर्म रोग होने का खत्रा पैदा हो जाता है अगर ज़्यादा मात्रा में इमली और उसके बीज का उप्योग करने पर सरकरा पचाने की चमता की वज़े से यह बलड सुगर को एकदम से नीचे लाद देती हैं इस से हाइपो गलाई सेमिया का खत्रा पैदा हो जाता है 4. रक्तिस्तराओ का खत्रा एस्प्रीन जैसी कुछ दवाओ के उप्योग करने वाले लोगों को इसके उप्योग से बचना चाहिए क्योंकि इसके अंत्रिक्त रक्तिस्तराओ होने का खत्रा पैदा हो जाता है 5. गोल बलेडर में पत्री इमली का सेवन या बीद से आपके गोल बलेडर में पत्री की सिकायत पैदा हो सकती है इसलिए इसके अधिक सेवन से बचना चाहिए कई बार इमली या उसके बीद से खांसी की समस्या बढ़ जाती है दोस्तो और दमा के रोग्यों को तो इससे मेलो दूर रहना चाहिए दोस्तो अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इससे लाइक करें और जादा से जादा सेर करें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना बूलें